हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel Pratham Upchar में। दोस्तों, आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा, लाइक शेयर और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं और मेरे बेल आइकॉन बटन को दबाएं ताकि आपको मेरा आने वाला वीडियो सबसे पहले मिले। दोस्तों, आज मेरा वीडियो है सपने में यदि आपको बाल दिखाई देते हैं तो आपका उसका क्या असर होता है आपकी लाइफ में। जी हाँ दोस्तों, जो भी सपना हम देखते हैं उस सपने का हमारे आने वाले भविष्य में बहुत असर होता है। तो आइए दोस्तों जानते हैं। दोस्तों, यदि आप सपने में देखते हैं कि आप अपने बाल कटवा रहे हैं या अपने बाल खुद से काट रहे हैं तो दोनों का अलग-अलग अर्थ होता है। सपने में सिर के कटे हुए बाल देखना या बाल काटते हुए देखना बहुत ही शुभ माना जाता है। जी हाँ दोस्तों, यह सपना बहुत ही शुभ माना जाता है। इसका अर्थ होता है कि यदि आपने कोई कर्ज ले रखा है तो आप बहुत जल्द उस कर्ज से मुक्त होने वाले हैं। और दोस्तों, यदि आपके जीवन में कोई कठिनाई है तो आप बहुत जल्द उस कठिनाई से मुक्ति पाने वाले हैं। तो दोस्तों, इस प्रकार का यदि आपने कोई सपना देखा है तो वह आपके लिए बहुत ही शुभ माना जा सकता है। दोस्तों, अगर सपने में आपको काले घने लंबे बाल दिखाई देते हैं तो इसका मतलब है कि आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। इसका मतलब होता है जल्द ही कहीं से धन का लाभ हो सकता है। किसी दूसरे व्यक्ति के काले घने बाल देखने का अर्थ होता है कि रहस्यमय व्यक्तित्व के शख्स से मुलाकात हो सकती है जिसका आपकी लाइफ में बहुत अच्छा प्रभाव पड़ने वाला है। तो दोस्तों, यह सपना बहुत अच्छा माना जाता है। सपने में यदि आप खुद के बाल काटते हैं तो यह सपना इशारा करता है कि आप किसी समस्या का समाधान खोज रहे हैं। आप स्वयं उस रास्ता हल या रास्ता निकाल लेंगे और बहुत जल्द आपको उस समस्या से छुटकारा मिल जाएगा और बहुत आसानी से मिल जाएगा। परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। दोस्तों, यदि सपने में आप अपनी हेयर स्टाइल बदल रहे हैं, अर्थात बालों को कोम करने का तरीका या आपकी जो हेयर स्टाइल अभी है उसे बदल रहे हैं, तो इसका मतलब है कि आप बहुत जल्द सकारात्मक तरीके से आगे बढ़ने वाले हैं। आने वाले दिन आपके लिए बहुत अच्छे होने वाले हैं। दोस्तों, इस प्रकार का सपना देखना शुभ माना जाता है और इसमें बताया गया है कि आपको किस प्रकार से लाभ मिलने वाला है। दोस्तों, यदि सपने में आप अपने सफ़ेद बाल या किसी और के सफ़ेद बाल देखते हैं तो इसके मतलब होता है कि आप अपनी लाइफ में बिल्कुल सही दिशा में जा रहे हैं।
आप जो प्रयास कर रहे हैं अपनी लाइफ में, वो बहुत ही आपको शुभ फल देने वाले हैं। बहुत जल्द आपको समाज में मान सम्मान और प्रतिष्ठा की प्राप्ति होने वाली है। दोस्तों, यदि आप सपने में देखते हैं कि आपके हथेली में या आपके पैरों के तलवों में बाल उग गए हैं, तो यह सपना इशारा करता करता है कि आने वाले समय में आपको कर्ज की ज़रूरत हो सकती है। इसका मतलब है दोस्तों, आपको थोड़ा से पैसे पर अपना कंट्रोल करना होगा, अपने पैसों को थोड़ा सा बचाना होगा ताकि आने वाले समय में आपको कर्ज ना लेना पड़े। दोस्तों, अगर आपके बगल में, नाभि में या आपकी छाती में आपको बाल दिखाई देते हैं या किसी और को आप सपने में इस प्रकार देखते हैं, तो इसका मतलब है कि थोड़े ही समय में आपको कोई समस्या घेर सकती है, आप किसी परेशानी में आ सकते हैं। दोस्तों, यदि आप सपने में देखते हैं कि आपके बाल बहुत ज़्यादा उलझ गए हैं, आप उन्हें लाख कोशिश कर रहे हैं लेकिन वो सुलझ नहीं पा रहे हैं, तो इसका अर्थ है कि आप अपनी वास्तविक ज़िंदगी में कई मानसिक परेशानियों से जूझ रहे हैं, परेशान हो रहे हैं, जिनका हल आपको बहुत जल्द ही निकालना पड़ेगा, नहीं तो आप मानसिक रूप से बीमार भी हो सकते हैं। दोस्तों, यदि आप सपने में कंघी करते हैं या अपने बालों को सुलझाते हैं, तो इसका मतलब है कि आपकी सोच बहुत सकारात्मक तरीके से बढ़ रही है और यह सोच आपके जीवन में नया बदलाव लाएगी, आपको आने वाले समय में परेशानियों से बचाएगी और आपका जीवन बहुत ही सुखद और अच्छे तरीके से चलने वाला है। दोस्तों, यदि आप सपने में देखते हैं कि आप अपने बाल कलर करवा रहे हैं या आप किसी और के बाल कलर करते हुए देख रहे हैं, तो इसका अर्थ होता है कि आप अपनी योजनाओं को लेकर बहुत ही उत्साहित हैं, बहुत ही खुश हैं। इसका फल आपको बहुत जल्द बहुत अच्छा मिलने वाला है। दोस्तों, आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा, लाइक, शेयर और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं। धन्यवाद।